दोस्तों, शायद ही कोई स्मार्टफोन यूजर हो जो आज की डेट में WhatsApp का यूज ना करता हो, लेकिन दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम आपको आपके WhatsApp की तीन ऐसी खतरनाक tricks के बारे में बताएंगे जिन्हें दोस्तों अगर आप अपने WhatsApp में जाकर कर देते हैं दोस्तों यकीन मानना आपके फ़ोन की battery का बैकअप इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा कि जो आपको फ़ोन में battery बार बार चार्ज करनी पड़ती थी, आपके फ़ोन की battery बहुत कम चलती थी, इन सारी प्रॉब्लम से दोस्तों आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोन की battery का बैकअप को बढ़ाना चाहते हैं तो WhatsApp की वो कौन सी सेटिंग्स हैं जो आपको अपने WhatsApp के अंदर करनी है, ये जानने के लिए दोस्तों आज की वीडियो को आप पूरा ध्यान से एंड तक जरूर देखना, क्योंकि जब तक आप इन तीनों सेटिंग्स को अपने WhatsApp के अंदर ऑन नहीं करेंगे तब तक दोस्तों आपको इसका पूरा फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो अगर आप वीडियो बीच में ही छोड़ देंगे दोस्तों तो आपको इसका फ़ायदा नहीं होगा, तो इसलिए वीडियो को अच्छे से ध्यान से एंड तक जरूर देखना। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले यहाँ पर आप इस बटन को प्रेस करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, उसके बाद इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही इस Bell icon को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना, कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है, आपको nice video, awesome, very good, ये वेरी नाइस लिख के सेंड कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको बैक आना, इस वीडियो को आपके जितने भी दोस्त हैं, फ्रेंड्स हैं, WhatsApp पर जितने भी ग्रुप्स हैं उन सभी पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया, आज जो मैं आपको आपके WhatsApp की तीन सेटिंग्स बताने जा रहा हूं, ये तीनों सेटिंग आपको अपने WhatsApp में एक बार ऑन करनी है। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे कि आपकी battery का बैकअप कितना ज़्यादा बढ़ जाएगा और जो battery आपकी एक दिन भी नहीं चलती थी वो दोस्तों battery आपकी दो दिन तक चल सकती है। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने फ़ोन में तीन सेटिंग करनी है WhatsApp के अंदर। तो दोस्तों सबसे पहली सेटिंग करने के लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में चले जाना है। अब दोस्तों आप जब सेटिंग में जाएंगे तो आपको नीचे जाना है और नीचे दोस्तों यहाँ पर आपको एक सेटिंग ढूंढ लेनी ऐप्स के नाम से, या फिर दोस्तों आपके फ़ोन में ऐप्स मैनेजमेंट के नाम से होगी। तो कुल मिलाकर आपको इस सेटिंग को ढूंढ लेना है। अब यहाँ पर होता कुछ नहीं, आपके फ़ोन में जितने सारे भी एप्लीकेशंस होते हैं वो सभी एप्लीकेशंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पर अपना WhatsApp ढूंढ लेना है जो कि सबसे नीचे आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको अपना WhatsApp ओपन कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको टैप करना है और इस सेटिंग को ओपन कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप जब नीचे आएंगे तो नीचे आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन में इस समय दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं 72% इस समय battery है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं हमारे WhatsApp ने battery zero percent use since last fully charge, मतलब सुबह मैंने फ़ोन चार्ज किया था और अभी शाम के तीन साढ़े तीन बज रहे हैं जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूं, लेकिन दोस्तों अभी भी हमारे WhatsApp ने कोई भी battery ड्रेन नहीं की है, क्योंकि मैंने इन तीनों सेटिंग्स को ऑन करके रखा हुआ, आप दोस्तों खुद अपनी आंखों से देख सकते हैं। इसका मतलब हमारी battery का बैकअप कितना ज़्यादा है आप सोच सकते हैं। तो आप दोस्तों आपको यहाँ पर पहली सेटिंग करने के लिए battery पर टैप करना है। अब दोस्तों आप जैसे battery पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन सेटिंग मिल जाएंगी, अनरिस्ट्रिक्टेड, ऑप्टिमाइज्ड, रिस्ट्रिक्टेड, या फिर दोस्तों आपके फ़ोन में चौथी सेटिंग हो सकता होगी battery सेवर के नाम से। तो यहाँ पर आप देखते हैं आपके फ़ोन में अनरिस्ट्रिक्टेड पर सेट होगा या फिर ऑप्टिमाइज्ड पर सेट होगा, तो इसे आपको रिस्ट्रिक्टेड पर सेट कर देना है। या अगर आपके फ़ोन में battery सेवर के नाम से सेटिंग है तो आपको battery सेवर पर सेट कर देना। ओके, इसे दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं लिखा है restrict battery usage while this app is running in the background, यानी कि इससे बैकग्राउंड में आपकी battery यूजेस को बिल्कुल भी बंद कर देता है। दोस्तों ये पहली सेटिंग आपको अपने WhatsApp में जाकर इस तरीके से ऑन कर लेनी है और इस सेटिंग को ऑन करने से दोस्तों आपकी battery काफ़ी ज़्यादा चलने लगेगी। उसके बाद दोस्तों आपको अपने WhatsApp के अंदर दूसरी सेटिंग करनी है। दोस्तों आप सभी WhatsApp में चैट ज़रूर करते होंगे और दोस्तों आप जब चैट करते हैं तब आपकी battery काफ़ी ज़्यादा ड्रेन होती है। अगर आपके फ़ोन पर WhatsApp पर बहुत ज़्यादा मैसेजेस आते हैं या आप मैसेज करते हैं किसी को, अपने फ्रेंड्स को, तो आपकी battery काफ़ी ज़्यादा ड्रेन होती है। तो इसके लिए आपको अपने फ़ोन में एक सेटिंग WhatsApp में बंद कर देनी है। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपना WhatsApp ओपन करना है, थ्री डॉट पर क्लिक करना है, सेटिंग में जाना है। अब दोस्तों आप जब सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन की सेटिंग मिल जाएगी, तो यहाँ पर आपको आना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपने फ़ोन की कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह कुछ भी बंद करने की ज़रूरत नहीं है, मैं कुछ भी बंद नहीं करवाऊंगा। आपको फर्स्ट नंबर पर एक सेटिंग मिल जाएगी कन्वर्जन टोन की। अब दोस्तों ये सेटिंग हर एक फ़ोन में WhatsApp में ऑन होती है, तो इसे आपको बंद कर देना है। इसे दोस्तों होता क्या है कि अगर ये सेटिंग आपने इस तरीके से ऑन करके रखी है तो आप देखते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है play sound for incoming and outgoing message. तो इससे आप जब भी किसी को कोई मैसेज भेजते हैं या फिर आपके पास मैसेज आता है तो एक बीप का साउंड बजता है जो कि बहुत कम आवाज़ में होता है, लेकिन वो आपकी battery को काफ़ी ज़्यादा ड्रेन करता है। तो इससे दोस्तों आपकी battery का बैकअप काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये दूसरी सेटिंग करने के बाद अब दोस्तों आपको अपने WhatsApp के अंदर थर्ड सेटिंग करनी है। तो थर्ड सेटिंग करने के लिए दोस्तों आपको बैक आना है और बैक आने के बाद यहीं पर दोस्तों आपको चैट की सेटिंग मिल जाएगी। तो इसे आपको इस तरीके से ओपन करना है और यहाँ पर आपको थीम्स का ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, सिस्टम डिफ़ॉल्ट, लाइट, डार्क। तो इसे आपको इस तरीके से डार्क पर सेट करना है और यहाँ से ओके कर देना है। अब दोस्तों इससे आपके फ़ोन की स्क्रीन जो है वो ब्लैक हो जाएगी और यहाँ पर आपका WhatsApp ऐसा कुछ देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों इससे आपकी battery का बैकअप काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। WhatsApp जब आप यूज़ करते थे तो आपकी battery जो काफ़ी जल्दी जल्दी ड्रेन होती थी वो बंद हो जाएगी। तो दोस्तों इन तीनों tricks को ज़रूर ट्राई कीजिए, उसके बाद आप खुद देखेंगे कि आपकी battery में कितना ज़्यादा फ़र्क आ गया है battery ड्रेन होने में। दोस्तों यही था इस video में। I hope आपको video पसंद आई होगी, video से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। Video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आगे भी ऐसी video के लिए चैनल subscribe कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। आपका दिन शुभ हो।